आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रेस्टरून स्टाइल नल्ली की रेसिपी और अगर आप में इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही में बेल आइकन को दबाए इससे मेरे हर नए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपक नल्ली ली है मैंने नल्ली में थोड़ा गोश भी लगा है इस तरह की नल्ली आप ले ये तीन मीडियम साइज की प्याज ली है जिसे स्लाइसेस में कट कर ले और ये कुछ खड़े गरब मसाले है तीन तेज पत्ता दो चोटे दालचीनी के टुकडे आदा चोटा चमचकाल अब एक कुकर लेंगे इसमें डाले देड़ का तेल और अच्छे से गरम होने दे जब तेल गरम हो जाए तो डाले ये खड़े गरम मसाले और थोड़ा चटकने दे अब डाले ये प्याज इसे बराबर चलाते वे हमें गोल्डन फ्राय करना है ये देखिए प्याज में ये लाइट गोल्डन सा कलर आ गया है अब इसमें डालेंगे ये दो बड़े चमच लैसन का पेस्ट और दो बड़े चमच अद्रक का पेस्ट और अच्छे से चला कर मिक्स कर लेंगे दो मिनट तक अद्रक लैसन को भून लेंगे अब डाले ये मटन और अच्छे से चला कर मिक्स कर लें अब इसे धकन लगा कर पकने देंगे आज मिडियम रखें और गोश्ट को पानी सूखने तक पकाना है बीच बीच में चलाते रहेंगे और ये देखें गोश्ट का पानी अब अच्छे से सूख गया है अब इसमें हम मसाले अड़ करेंगे दो बड़े चमच हरी मिच का पेस्ट आदा चोटा चमच हल्दी पाउडर चा चोटे चमच धनिया पाउडर एक चोटा चमच लाल मिच पाउडर एक चोटा चमच जीरा पाउडर आधा चोटा चमच काली मिच पाउडर एक चोटा चमच कश्मीरी लाल मिच पाउडर और दो चोटा चमच नमा और साथ ही में इसमें पानी डाले और मिक्स कर ले ये मैंने दो गलास पानी डाला है कुकर का ढखकन लगा कर आट से नौ सीटी लगा ले या फिर जब तक कि गोश गलना जाए अब हम चेक कर लेते हैं कुकर का ढखकन खोले ये देखें गोश कल चुका है अब गैस की आँच तेज कर ले और गोश को अच्छी तरह मसालों के साथ भूनेंगे बीच बीच में चलाते रहें अब गोश मसालों के साथ अच्छे से भून गया है मसालों से भी तेल निकल चुका है अब इसमें हम पानी डालें ग्रेवी के हिसाब से पानी एड़ करें यहां मैंने तीन ग्लास पानी याड़ किया है और डाले एक छोटा चमच गरम मसाला पाउडर और ये दो छोटे चमच कॉन फ्लार है इसमें थोड़ा पाइन डाल का इसका घूल बना ले और ये कॉन फ्लार इसमें डाले और एक बार अच्छे से मिक्स कर ले नमक वगईरा चेक कर ले अगर कम जादा हो तो डाले अब धकन लगा कर बॉइल आने दे गोश में बॉइल आना शुरू हो गया है अब गैस बन कर दे उपर से कुछ धनिया की पत्ति डाले और ये हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल नली तयार है गर्मा गर्म नान के साथ या पराटो के साथ या फी चावलों के साथ इस नली का मज़ा ले और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले थैंक यू फो वाचिंग टेक कैर ला आफेज